Good morning students I will teach mathematics of 11th class exercise 3.3 बटा आपको यूपार्मला जो बता रहा हम sin square theta plus cos square theta is equal to 1 secant square theta minus tangent square theta is equal to 1 cos square theta minus cos square theta is equal to 1 ये तिनों के बारे में पहले समझा चुका हम ठीक है अच्छा cos theta is equal to 1 by sin theta secant theta is equal to 1 by cos theta cos theta is equal to 1 by tangent theta tangent theta is equal to sin by cos cos theta is equal to cos by sin यह आपको पहले से ही पता है सरी औहbst़ी इसके लाब जो पता होना च्याई यह X-axis है यह Y-axis ओरीजीन है ठीक है इसके अनदर फ्रस्ट वाट्रेंट होता है यह 2nd Quadrant है यह 3rd Quadrant है और यह 4th Quadrant है फ्रस्ट Quadrant में all positive इसे बने फ्रस्ट फ्रस्ट Quadrant में ओल positive all positive बतलाब छे trigonometric functions बताए गए हैं sin, cos, tangent, secant, cosecant और quote ठीक है ये 6 trigonometric functions है all positive का मतलए बेटा ये 6 के 6 trigonometric functions इसके अंदर positive होने चाहिए clear second quadrant में sin और cosecant दोनो positive होते हैं बाकि सब negative होते हैं यानि इन 6 के अंदर से 6 trigonometric functions हैं इसमें से sign और cosecant second quadrant में sign और cosecund positive होते हैं बाकि जो 4 बचगा है हमारे पास वो negative होते हैं second quadrant है अचा है third quadrant में tangent और cot positive होते हैं बाकि जो 4 बचगे हो negative होते हैं fourth quadrant के अंदर impresa negative होते हैं थीट है बई आगे चलते हैं तुम्हीं याद रखना पड़ेगा कि इसमें कौन positive पर्स्ट कॉण में कौन पॉजिव है, फिर्ड में कौन पॉजिटिव होते हैं, यह पहले भी सब्जा चुका हूँ कि कैसे पॉजिटिव होते हैं, कैसे नेगिटिव होते हैं, चलिए आगे, अच्छा एक बात यह पता हूं कि साइन 30 डिगरी केतना होता है, 1 by 2, आपको 0 डि दिगरी कोष्ट 30 डिगरी कोष्ट 45 डिगरी कोष्ट 60 डिगरी और कोष्ट 95 डिगरी जीर होता है, इससा पत्ते पता होने चीए, इसका मैं टेबल पहले कि समझा चुका हूं मतलब, टेजिए अच्छा उसके बात क्या आता है, उसके आद माल दीजीए आप से पुछेगा क कि को सिकेंट 25 डिगर की वेल्यू बताओ आपको साइन साइन के पर वेल्यू निकालने आती है कोस पर निकालने आती है टेंजन पर निकालने आती है लेकिन को सिकेंट 25 के तो इसके लिए मैंने रेजलेट बता रखें कि को सिकेंट इसको टू वन भाई साइन होता है को 1 by cos theta 30 तो यहां 30 लागा दो थीक है cos 30 को लिए हम जानते हैं ऐसी 490 degree that is equal to 1 by tangent 90 degree होता है 490 degree is equal to 1 by tangent 90 degree होता है क्योंकि 4 theta is equal to 1 by tangent 90 degree होता है छुट-छुटी बात है जो पता होने चाहिए अच्छा इसके लाबा tangent 90 degree कितना होता है मैं यह लिखर लिखर का tangent number degree ..not defined भीक कि infinity ठीक है.. तो tangent number degree that is equal to infinity infinity का मतलब होता है 1 by 0 या 2 by 0.. या 3 by 0.. या 4 by 0.. या 5 by 0.. 113 10 by 0.. ऐसे कपी लिख सकते हो बार तो non 0 आना चिह स stronger than तो बार निच्च 0 आना ची ठीक है .. तरह सब्च्छल्वा listeners यह minus 1 by 0 कितना होता है? minus 1 by 0 minus infinity अगर उपर negative नीचे 0 है तो minus infinity minus 17 upon 0 minus infinity minus 10 by 0 minus infinity ठीक है? यह सब बते याद रखने हैं यह पता होना चीह बते दी अच्छा, यह 0 by 0 क्या होता है? उपर भी 0, नीचे भी 0 अगर आजाए तो इसे कहते हैं indeterminate form पहले भी समझा चुका हूं लिए, 0 by 0 एक indeterminate form है, इसका मतलब है कि 0 को अगर मैं 0 से divide करता हूं, तो answer क्या आएगा यह बता नहीं सकते हैं, एक fix answer नहीं निकाला जा सकता है, इसलिए, so this is indeterminate form, अच्छा 0 by 1 क्या होता है, 0 होता है, 0 by 100, 0 होता है, ऊपर 0 नीचे non-0 आजाए, तो answer 0 आएगा, ठीक है जी, quote 90 degree that is equal to 1 by tangent 90 degree होता है, tangent 90 degree infinity होता है, ठीक है जी, और infinity को कैसे represent किया गया, 1 by 0, 2 by 0, 3 by 0, infinity होता है, तो infinity is equal to 1 by 0 आजाया गया, ठीक है, इसको लिए सकते है, 1 into 0 by 1, तो answer किया गया, 0 by 1, 0 into 1, 0 by 1, 0 by 1, 0 by 1, तो 0 by 1 कितना होता है, 0 होता है, यह होता है, अच्छा, 3.3 exercise, पहला question, करता है, अगर थीटा की value 80 degree हो, तो आपको पता है, which of the trigonometric ratios are positive, कौन से trigonometric ratios, नहीं कि जो 6 trigonometric functions मैंने आपको बताए है, sin, cos, tangent, code, secant, cosecant, जो अगर थीटा 80 degree हो, तो इन 6 trigonometric functions में से कौन कौन से positive आएगा, 80 degree कौन से quadrant लाई करता है, फस्ट quadrant में, और फस्ट quadrant के अंदर कौन positive होता है, सारे positive होता है, इसलिए 6 के 6 trigonometric functions कैसे होंगे, positive, वो पूछना चाहिए रहा है कि sin 80 degree, cos 80 degree, tangent 80 degree, secant 80 degree, cosecant 80 degree, और code 80 degree, इन में से कौन कौन से positive हैं और कौन से negative हैं, अब मुझे यह पता है कि 80 degree 1st quadrant में लाई करता है और 1st quadrant के अदर सारे positive होते हैं इसलिए इन सब की value कैसे आएगी? positive आएगी, इन सब की value नहीं निकालना है कि यह positive आएगा या negative सिर्फ sign बताना है, तो इसके सारे कैसे हैं यह positive आएगा theta बराबर minus का 150 degree, अब check करो theta value अगर minus का 150 degree हो तो यह 6 के 6 trigonometric functions, positive इन से कौन कों से trigonometric functions positive हैं, कौन से negative हैं, या सारे positive हैं, या सारे negative हैं यह check करना है, अब minus का 150 degree हो कैसे check करते हैं, आपको पता है? पहले भी समझा रखा है, अगर angle negative हो तो clockwise direction में चलते हैं, तो यह पूरा 0 से minus 90 यह minus 90 गोरी present कर रहा है, 60 और जोड़ तो minus का 60 यहाँ पर आएगा तो हम यहाँ पर पहुचेंगे, minus का 150 degree इस quadrant में है ठीक है, 0 से minus 90 यह है, और यह minus 90 से minus का 180 degree यह होता है यह वाला quadrant, ठीक है, minus 90 से minus का 180 degree यह वाला quadrant है तो minus का 150 degree कहाँ पर होगा, इस quadrant में होना चाहिए यह कौन सा quadrant है first, second, third यह third quadrant है ठीक है और third quadrant के अंदर कौन positive होता है बताओ third quadrant के अंदर tangent और quote positive होते हैं बाकी सब negative होते हैं इसका मतलब यह हुआ theta की value अगर minus का 150 degree डालूं इन 6 के 6 trigonometric functions में से तो इसमें tangent और quote positive होंगे बाकी सब क्या होंगे negative होंगे इसका मतलब यह हुआ अगर theta की value 150 degree है तो sine minus का 150 degree theta की value इसके साथ sine के साथ लगाते हैं ऐसे cos minus का 150 degree tangent minus का 150 degree quote minus का 150 degree secant minus का 150 degree cosecant minus का 150 degree आपको बताना है कि यह सारे इन में से कौन-कौन positive है कौन-कौन negative है अभी solve नहीं करना सिधा ही directly answer देना है theta की value minus का 150 degree है आपको सिर्फ यह चेक करना है कि minus का 150 degree कौन से quadrant मैंने भी बताया third quadrant के अंदर है यह first यह second यह third quadrant के अंदर है कोई minus के 150 degree है अगर angle negative है तो clock question में चलते है और third quadrant में पहुंचता हूं third quadrant के अंदर कोई positive है tangent और quote तो इसके सबसे tangent का answer positive आएगा और quote का answer भी positive आएगा बाकी सब answer कैसे आएगे negative आएगे बस यही बताना था अगर theta की value अब third part theta की value 3 pi by 4 हो pi का मत्दब 180 degree है solve कर लिया 135 दिगरी आगया ठीके जी तो अगर theta की value माइनस का 135 दिगरी कौन सा quadrant होगा माइनस का 135 की positive एंगल है तो मैनस का 135 दिगरी में check करूँ यह माल लीजिए मैंने x-axis बनाई origin y-axis माइनस का 135 दिगरी बिटा second quadrant में आएगा अगर मैनस का 135 दिगरी second quadrant में है ठीक है तो उसमें हम जानते हो second quadrant में कौन positive होता है जानते है sign positive होता है और कौन positive होता है cosecant positive होता है बाकी सब negative होता है चलो second question check करते है इसका second question second का point number one है कथा कि tangent x value minus 1 by root 3 हो tangent x बराबर minus 1 by root 3 हो तो question यह है कि अगर tangent x minus का 1 by root 3 हो then find the quadrant in which x lies अगर tangent x कैसा है यहाँ पर negative value दे रखी बटा minus 1 by root 3 that is equal to negative तो यह पुछने कि यह x एंकर है वो किस quadrant में जाना चाहिए x first quadrant में होगा second में होगा third में होगा या fourth में होगा अब आपको सिर्फ यह check करना है कि जो tangent x हो negative है अब यह tangent x negative किस-किस quadrant में लाइब करता है मुझे यह बता दो tangent negative किस-किस में होता है यह तो पता ही आपको first में सारे positive होते है second के अंदर tangent negative होता है third में tangent positive होता है और fourth में tangent कैसा होता है negative होता है तो इसका मतलब यह हुगा कि tangent negative कहाँ पे होता है second quadrant में और tangent negative कहाँ पे होता है fourth quadrant में second में और fourth में tangent negative होता है ठीक है क्योंकि यह negative दे रखा है इसलिए x कौन से quadrant में जाएगा second quadrant में जाएगा और कौन से quadrant में जाएगा फॉर्थ क्वार्टर्म जाए, इसलिए लिए, x lies in second quadrant and fourth quadrant ऐसा कौन सा quadrant है, जिसमें sin तो negative होता हो, और cos positive होता हो, क्योंकि cos x positive दे रखा है, sin x negative दे रखा है, तो बताए, sin negative और cos positive कहाँ पर होता है, सिर्फ यह चक करना है, हम जानते हैं, यहां sin कैसा होता है, second quadrant में sin कैसा होता है, positive होता है, और इसमें sin कैसा होता है, negative होता है, लेकिन यह कोस कैसा होता है नेगिटिव होता है लेकिन मुझे साइन को तो नेगिटिव चाहिए है साइन तो नेगिटिव चाहिए ठीक है इसमें साइन भी पॉजिटिव होता है इसमें साइन कैसा होता है नेगिटिव होता है और कोस कैसा होता है पॉजिटिव होता है और मुझे साइन क करना था कि एंगल x कहा बिलोंग करना चाहिए थर्ड का सेकिंड पार्थ अगर साइन एक्स परापर माइनस कवन बाइटू है एंड एक्स लाइज इन फॉर्थ क्वाडरेंट और एक्स चोथ्य क्वाडरेंट में देखो अब जो यह कोशन समझाने जा रहा हूं इन धा फॉर्थ क्वाडरेंट बीड़ा एक्स कॉनसे क्वाडरेंट में लाई करता है तो आपको बाकी पांच्चो टिग्नोमेट्रिक फंक्स की विल्यु फान आउट करनी ہے आपके बास छे टृग्स हैं साहिन कोस टैंजेंट कोट सीकट को सीकेंट यहाश अब आपके पास यह इक किसी एक की वेल्यू देगा शन से कि यहां पर sin x की वेल्यू दे रखिए minus का 1 ब्यट हूँ और साथ में बता रखा कि x lies in fourth quadrant अब x lie करता फोर्थ quadrant में अब आप जानते मिटा fourth quadrant है मैं बात करूं fourth quadrant की यह fourth quadrant है ठीक है कोण सा quadrant है fourth इस fourth quadrant के अंदर यह first ये 2nd ये 3rd और ये 4th में positive को дов ऊता है 4th के उन्हें positive होता है cos और cos का हुटा कोन होता है? secant theta और cos theta बता ये दोनो positive होते हैं बाकी सब कैसे होते हैं? Negative बतलब इन दोनों की value positive आएगी बाकी सब की value negative आनी चाहिए चलो देखते हैं अब कैसे निकालए sin X बराबर माइनस का 1 by 2 है, X लाई करता है in fourth quadrant, अब sin एक trimetric functions given है, बाकी पांचों हमें निकालना चाते हैं, ठीक है, इस भी चेक करो, सorg second positive होते हैं, बाकी चारो कैसे होते हैं, नेगिटिव, नेगिटिव कौन से बच गए, टेंजन्ट बच गया, जो नेगिटिव होता है, कोट बच गया, वो भी नेगिटिव होता है, और कोसिकेंट बच गया, वो क्या होता है, नेगिटिव होता है, साइन बच गया, वो भी नेगिटिव हो x y करता है in fourth quadrant में सब्बस겨फे मैं cosecant x के वह Beautiful निकाल ना चाहूंगा क्यों क्यों क्योंकि cosecant का sign relation है बेटा cosecant x that is equal to 1 by sine of x होता है sin x के वह भी minus 1 by 2 डाल रखिए minus 1 by 2 डालो answer निकाल लो minus 2 तो cutcant x के आ गया minus 2 आ गया है clear चलो अच्छा इसकी बाद चलते हैं आगे uh coordinate x के व्यूर निकलने के बाद मैं cos x के व्यूर निकलना चाहूंगा ठैकर sin का relation cos के साथ भी होता है अब sin का cos के साथ किया relation होता है वो आपको पता होना चाहिये भए हम जानते है sin square x plus cos square x is equal to 1, क्या जानते है én sin square x plus cos square x is equal to 1 जैसे कि मैं आपको यहाँ पर करके दिखाता हूँ एक मिनटे यह दिखे sin square x plus cos square x is equal to 1 कैसे होता है उसकी help sums को solve करेंगे यहाँ बता रहे हैं कि cos x बराबर यह result आया बटा यह result आया cos x बराबर plus and root of 1 minus sin square x आया तो मैं जानता हूँ cos square x plus sin square x बराबर 1 दे रखा है तो sin और cos में एक relation दे दिया अगर आपको sin x की value देगा तो आप cos x की value निकाल सकते हो अगर आपको cos x की value देगा तो आप sin x की value निकाल सकते हो किलिए रहे बात अगर यह relation से sin x की value दे तो cos x की value निकाल सकते है cos x बड़ाबर 1-sin2 x होता है ठीक बटा square अटाएंगे तो root of 1-sin2 x square अटाएंगे तो root तो आजाएगा बटा लेकिन square पलस और माइनस दोनों आता है यहाँ पर पलस और माइनस या तो answer पलस होना चाहिए या फिर answer माइनस होना चाहिए यह depend करता है कि यहाँ पर पलस का निसान लगाऊं या माइनस का निसान लगाऊं यह इस x पर depend करता है कि यह वाला x कौन से quadrant में given है जैसे कि इस question में दे रखा है कि x लाई करता in the fourth quadrant x को की fourth quadrant में है और fourth quadrant में cos कैसा होता है बटा होटा फूर्थ क्वाडरेंट में कोस कैसा होता है पॉजिटिव होता है इसलिए कोस X के विल्यूट अनिची पलस अंड रूट 1- साइन स्क्वेर एक्स इसलिए कोस X पॉजिटिव होना ची नेगिटिव नहीं होना ची इसलिए मैंने अब फर्मल लिख रखा कि स्कूल कर लो यह को सेक्स की विल्यों कि को सब्सक्राइब को सेक्स निकाला थीक है फिर साइन से मैंने को सेक्स निकाला चकरोग कैसे निकाला ठीक है cos x मिल गया cos x अगर मुझे पता तो मैं secant x निकाल सकता हूं क्यों तो कि secant x that is equal to 1 by cos x और cos x के लिए मुझे पता है क्या है undrood 3 by 2 यहाँ पर undrood 3 by 2 डाल सकते हैं तो यह 2 by undrood 3 जाएगा इस तरह से secant of x निकल गया अच्छा उसको बात करते हैं tangent x tangent x निकालने का formula क्या है tangent x that is equal to sin x अपन में cos x तो sin x के लिए निकाल रखी पहले ही minus 1 by 2 डाल दो minus 1 by 2 cos x cos x विए निकाल रखी कितनी undrood 3 by 2 undrood 3 by 2 solve कर लो यह tangent x के लिए आगे हमारे पास ठीक है यह अपने आप निकाल के देखो solve कर ले ना tangent x value minus 1 by root of 3 आजाएगे cortex के value निकालने है cortex that is equal to 1 by tangent x होता है tangent x value निकाल रखी है अपने minus का 1 by root 3 डाल दो solve कर लो यह cortex value आगे इस तरह से हम एगर एक trigonometric function दिया जाए तो पाच्चो trigonometric functions की value निकाल सकते है ठीक है तो उसके लिए जरूरी बात यह है कि आपको पता हो कि sin square x plus cos square x is equal to 1 होता है दूसरा secant square x minus tangent square x is equal to 1 होता है cosecant square x minus cot square x is equal to 1 होता है यह तीनों फर्मले use school है जहाँ पर इसका हम use कर शकते हैं इन values को निकालने के लिए दूसरा cosecant x is equal to 1 by sin x होता है cosecant x is equal to cos by sin होता है tangent x is equal to sin by cos x होता है secant x is equal to 1 by cos x होता है तो इस तरह से सारी value पता होनी चाहिए आपको ठीक है आगे चलते हैं यह तीसरे का second part समझाया है मैंने लिए आपको अच्छा अगर मैं आगे देखें अगर question number है fourth का second part fourth के second part में कहता है कि अगर cos x plus sin x is equal to 0 दे दिया जाए और x लाई करता है in the fourth quadrant x लाई किसमें करता है fourth quadrant में लाई करता हो ठीक है तो आपको बताना है कि पाच्छों के पाच्छों trigonometric functions की value निकालो हाला कि इसमें पाच्छों का ही question से पाच्छों trigonometric functions नहीं निकलवाए पाच्छों नहीं निकलवाए लेकि मैं फिर भी पाच्छों निकालके आपको दिखा रहा हूं हरे question के अंदर कैसे करें जो है sin x अजिए cos x को दर ले आओ minus का cos x हो जाएगा ठीक है दोनों तरफ cos x से divide करतो sin by cos x is equal to cos x से divide करतो यह minus 1 बन गया तो sin by cos tangent x that is equal to minus 1 तो tangent x के लिए क्या दिया minus 1 लेकिन उन्होंने कहा रहा कि एक्स लाई करता है इन्हों फोर्थ क्वाडरेंट एक्स लाई करता है किसमें फोर्थ क्वाडरेंट में आपको यह गिवन है आपको पाच्चों ट्रिम्मेट्रिक फंक्शन की वेल्यू निकाला नहीं यह गिवन है आपको इस से मैं टेंट एक्स की वेल्यू माइनस निकाल ली टेंट एक्स लाई करता है लेगिन एक्स लाई करता है फोर्थ क्वाडरेंट में फोर्थ क्वाडरेंट यह होता है फोर्थ क्वाडरेंट जानते हैं कौन-कौन पोजिटिव होता है फ्र्थ क्वाडरिन के अंदर कोस और सीकेंट तो पॉजिटिव होते हैं pesos और सीकेंट दो बाकि सब नेगिटिव होते हैं स्युंता है tension x प्राबर माइनस हम आने के बाद आप कोट एक्स कि mirror यूफ्प माइनस टेजु T स्टरेट से टांढ़ी आई अब जानते हो कियों क्यों कि सीचन्ट स्क्सक्याइक्स माइनसु टेन स्क्ष्ट क्या होता है क्पने स्टरेक्स फिरेक्स बरबर ऑएक्स बराबर केरे c against यहां से sec of x के लिए and root of 1 plus tangent square x plus और minus लेकिन x कौनसे कवर्डन में लाहिए करता है फॉर्थ में और फॉर्थ में secant कैसा होता है positive होता इसलिए answer plus का आना चीए minus का नहीं आना चीए ठीक है इसलिए मैं यहां secant x बराबर लिख दिया and root 1 plus tangent square x tangent x के लिए minus 1 is output कर दी बेटा solve कर लो answer आगया and root of 2 तो इस तरह से हमने क्या कर दिया secant x के लिए secant x पता है cos x बराबर क्या होता है 1 by secant x होता है secant x के लिए डाल दी cos x के लिए निकाल ली ऐसी cosecant x करके देखूए अपने आपकर करके देखना है negative क्यों आया क्योंकि fourth quadrant के अंदर cosecant x कैसा होता है negative बेटा fourth quadrant में cosecant negative होता है ठीक है और codex के लिए निकाल रखी कितनी minus 1 codex के लिए minus 1 डालो ऐसे cosecant x आ गया और sin x बराबर क्या होता है 1 by sin of x 1 sorry sin x बराबर 1